So hello and welcome guys, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करता हूं जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग बहुत ज़्यादा बेहतरीन होंगे, अच्छे होंगे, खुश होंगे एंड सेफ होंगे एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात यार, अपने अपने घरों में होंगे। और आज की इस वीडियो में आप लोगों का मैं बहुत तहे दिल से स्वागत करता हूँ। जैसे कि मेरे पास बहुत ज़्यादा सवाल आए हुए थे लोगों के कि वो लोग जो है personal loan apply नहीं कर पा रहे या फिर किसी भी तरीके की लोन को apply नहीं कर पा रहे ऑनलाइन तरीके से, ऐसा कुछ नहीं है। जबकि उसमें मेरे को जो है सेवेंटी फाइव परसेंट कमेंट ऐसे भी मिले दिखने को जहाँ पर लिखा हुआ था कि हाँ भाई उन्होंने loan apply भी कर लिया है और बहुत सारे लोगों ने loan apply कर लिया है, लेकिन जो ट्वेंटी फाइव परसेंट लोग apply नहीं कर पाए हैं उस लोन को, वहाँ पे कुछ लोगों ने उनकी हेल्प भी की थी। जहाँ पे मैंने देखा तो उन्होंने बोला था कि आपने ये चीज़ फॉरवर्ड की तो उनको पता ही नहीं है, तो इसका मतलब वो वीडियो को समझे ही नहीं है। देखो एक बात मैं आपको समझा देता हूँ, वीडियो को चाहे किसकी भी, किसी की भी देखो, मेरा ही, मैं सिर्फ अपनी बात नहीं कर रहा, किसी भी यूट्यूबर्स की देखो, अगर आपको कुछ समझने के लिए आए हो ना तो प्लीज़ पूरा वीडियो को देखा करो, कहीं तक सात मिनट की वीडियो हो, आठ मिनट की वीडियो हो, सबको पूरा देखा करो, क्योंकि उससे होता क्या है ना, आपको बातें समझ में आएंगी कि कैसे आप लोग करोगे। स्किप करके देखोगे तो ये बहुत बड़ा नुकसानदेह है। आज मैं आपको जिस लोन प्लेटफॉर्म के बारे में बताने वाला हूँ, लोन, लोन लेने के बारे में, ये भी उन्हीं की तरह है लेकिन काफ़ी अलग है। यहाँ से आप लोग, पिछली बार तो मैंने पचास हज़ार रुपये तक के लोन के लिए बारे में बताया था, आज की इस वीडियो में आपको एक लाख रुपये तक के personal loan को आप लोग ईजिली apply कर सकते हो। लेकिन ये भी आपके लिए नहीं apply हो सकता, इस बात को बुरा मान के अगर आप बैठ जाओगे, क्योंकि मेन बात ये है वीडियो को देखना होगा इंपॉर्टेंट। देखो ये हर किसी व्यूवर के लिए ज़रूरी है, वीडियो को जब तक आप लोग एंड तक नहीं देखोगे ना तो आपको रत्ती भर भी समझ में नहीं आएगा कि मैंने आपको क्या बोला है और आपको क्या कुछ करना चाहिए। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा करो। यहाँ पे पूरा वीडियो ऑनलाइन स्टेप से होने वाला है, कहीं बाहर नहीं जाना, कहीं कुछ पेपर वर्क ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपका क्विक डिसबर्सल है जहाँ पे आपको सारी चीज़ें तुरंत पता चल जाएगी कि आपका apply किया हुआ लोन आपको तुरंत मिलेगा नहीं मिलेगा। तो और इससे ज़्यादा क्या चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि बैंक में जो लोग आज भी जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वो स्ट्रगल करते हैं लोन लेने के लिए, और उसमें से कुछ खुशकिस्मत हो जिनको जिनको लोन मिल भी जाता है, वरना बहुत सारे लोगों से आप पूछ सकते हो loan apply और उसका अप्रूवल नहीं हो पाता। तो ऐसे कंडीशन में आपको वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, ठीक है। और इसी के साथ बता दूं, जो ये लोन प्लेटफॉर्म है ये प्रॉपर एक ऑनलाइन स्टेप्स के बेसिस पे होने वाला है। यहाँ से आप लोग अप टू वन लाख रुपए तक का तो लोन ले ही सकते हो और साथ ही साथ जो है क्विक डिसबर्सल भी कर सकते हो। और यहाँ पे आपको बताया जाएंगे इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप, जिन अगर इंपॉर्टेंट स्टेप्स को अगर आप लोग डेफिनेटली वैसे ही फॉलो कर लोगे जैसे मैं बताऊंगा तो definitely you can get the loan without any problem, ठीक है। लेकिन पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, ये ही एक टर्म्स एंड कंडीशन है। दूसरी बात, आपके पास दो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, जैसे कि आपका पैन कार्ड, दूसरा आधार कार्ड। ये आपके दो ऐसे ही के वाई सी डॉक्यूमेंट्स में से एक आते हैं जिनके बेसिस पे आपकी आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट की जाती है। सो ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास किसी भी तरीके से होने चाहिए। साथ ही में बैंक अकाउंट की डिटेल्स, क्योंकि आपको अपना लोन अमाउंट भी तो रिसीव करना है। और बस यही कुछ बातें थी, ज़्यादा सीरियस मत हो, मैं तो ऐसे ही बताता हूँ। और बाकी जो अगर फर्स्ट टाइम अगर हमारे चैनल पर आए हो, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो, तो सबसे पहले आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक करना है। वीडियो को लाइक करना बहुत मैंडेटरी है। आप लोग इस वीडियो को लाइक करोगे तो हमें तो मोटिवेशन मिलना ही है कि आप लोगों को हमारी वीडियो डेफिनेटली से पसंद आई। So like this video now, video को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमें मोटिवेट करें। इसी के साथ में इस वीडियो को शेयर करना है और अभी शेयर करना है, अभी मतलब अभी कर दो, क्लिक करो, जाओ व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम हर जगह फैला दो, क्योंकि जब आप लोग इस वीडियो को शेयर करोगे ना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, तो उनके तक ये वीडियो पहुंच पाएगी, जिससे उन लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा मदद हो पाएगी, जिससे हमें अच्छा लगेगा यार कि आप लोगों को हमारी वीडियो डेफिनेटली से पसंद भी आई है। साथ ही में सब्सक्राइब बटन है, इस पर आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, जिससे चैनल के मेंबर बनोगे और डेली वीडियोस आपको अपडेटेड हमेशा रखेगी। और साथ ही में जो एक कॉमेंट बॉक्स है यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम लिखना है, किस जगह से वीडियोस दिख रहे हो, और साथ ही लोन लेने का मेन रीजन क्या है नीचे मुझे कॉमेंट बॉक्स में लिख के बता देना है। तो ये तो कुछ बेसिक सी बातें जो कि आप लोगों को डेफिनेटली फॉलो करनी होगी।
करते हैं हमारा मेन वीडियो और जानते हैं कि आप लोग किस प्रकार से जो है अप टू वन लाख रुपीज़ तक का personal loan apply कर पाओगे। तो बता देता हूँ, यह है हमारी वीडियो जो कि फिलहाल आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं। वीडियो के जस्ट नीचे आपको ये टाइटल देखने को मिला होगा जो कि मैंने फिलहाल अंडरलाइन किया है। इस टाइटल पे आप लोगों ने आके क्लिक करना है। जैसे ही टाइटल पे क्लिक करोगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुलेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में थोड़ा सा ऊपर बढ़ना है जहाँ पे आपको देखने को मिलेगी ये वेबसाइट लिंक। ये जो वेबसाइट लिंक आपको शो कर रही है, सबसे पहले आप लोगों ने इस लिंक पे आके क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट लिंक पे क्लिक करोगे, लिंक आपकी ऑटोमेटिक गूगल के सर्च ब्राउजर से कनेक्ट हो जाएगी और आपके सामने शो करेगा गूगल का सर्च रिजल्ट। तो यहाँ पे जो गूगल का सर्च रिजल्ट है, ये पहले ही जो ऑटोमेटिक जो लिंक है वो automatic Loanpaao dot in search कर लेता है। और ये जो फर्स्ट वेबसाइट देखने को मिल रही है Loanpaao डॉट इन करके, जो कि यहाँ पे आपको शो कर रही है, आज हम इसी वेबसाइट की हेल्प से जो है personal loan apply करने वाले हैं अप टू वन लाख रुपीज़ तक का। और अगर आप लोगों को पता नहीं तो बता देता हूँ, Loanpaao डॉट इन जो है एक ऑफिशियल फाइनेंशियल ब्लॉग वेबसाइट है, जहाँ पे आपको दुनिया भर की जितनी भी लोन कंपनीज है वहाँ से आप लोग लोन जो है किस प्रकार से apply कर सकते हो या किस प्रकार से ले सकते हो, उसके बारे में आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन और प्रॉपर मेथड के साथ में आपको सारी जानकारी मिल जाती है कि आप लोग किस तरीके से लोन को ले पाओगे। और जब आप लोग इस वेबसाइट पर सिंपली टैप कर जाओगे तो एक तरीके से आपका जो पहला स्टेप है इस वेबसाइट में पहुँचने का और इस वीडियो का वो खत्म हो जाएगा पहला स्टेप। अब पहला स्टेप कंप्लीट होने के साथ में बढ़ते हैं सेकंड स्टेप की ओर। तो मैं बता दूं, आप लोगों के फ़ोन में कोई ना कोई ब्राउजर होगा जिसको आप लोग डेली बेसिस पे यूज़ करते होगे। जैसे मेरे फ़ोन में यहाँ पे क्रोम ब्राउजर है, गूगल ब्राउजर है, इसको मैं डेली बेसिस पे इस्तेमाल करता हूँ। आपके फ़ोन में जो कोई भी ब्राउजर है आप इसका सिंपली इस्तेमाल कर सकते हो। करना क्या है, आप लोगों को अपने फ़ोन का ब्राउजर ओपन करना है। जैसे ही ब्राउजर ओपन करोगे तो गूगल का सर्च इंटरफेस खुल जाता है, जहाँ पे सर्च इंटरफेस में जो गूगल का सर्च बार है सबसे पहले इस पर टैप करना है आप लोगों ने जाके। जैसे ही टैप करोगे, अब मैं यहाँ पे आपको एक वर्ड बताऊंगा, इस वर्ड को जाके आप लोगों ने सिंपली सर्च करना है जो कि है Loanpaao डॉट इन। इस वर्ड को डालो अपने वेब, अपने जो है गूगल के ब्राउजर में जाके और सिंपली करना है आपको सर्च। तो मैं एक बार यहाँ पे आपको जो है क्रॉस चेक के लिए दिखाना चाहता हूँ कि मैंने एग्जैक्ट सर्च किया गया है। तो ये मैंने सर्च किया है Loanpaao डॉट इन कुछ इस तरीके से, और इसको मैंने जिस तरीके से सर्च किया हुआ है ना, आपको भी जाके एग्जैक्ट वैसे ही सर्च करना है। और ध्यान रहे, आपको इस वर्ड को लिखने में किसी भी टाइप की मिस्टेक नहीं करनी है, वरना अक्सर लोग जो है इस वर्ड को लिखने में बहुत बड़ी मिस्टेक करते हैं, जो मैं नहीं चाहता कि आप में से कोई भी कोई भी व्यक्ति करे। So please Loanpaao dot in as it is लिखना है, जैसे मैंने लिखा हुआ है, लिख के आपको सिंपली कर देना है सर्च। जैसे आप लोग सर्च कर दोगे, यहाँ पे सर्च रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ पे आपको फर्स्ट वेबसाइट देखने को मिल जाएगी Loanpaao डॉट इन की, जो कि फिलहाल मैंने अंडरलाइन किया हुआ है। तो ये जो वेबसाइट जो मैंने यहाँ पे अंडरलाइन किया हुआ है वो है, आपको सिंपली इसी वेबसाइट पर जो है टैप करना है, क्लिक करना है, और जैसे आप लोग क्लिक करोगे सीधा पहुंच जाओगे Loanpaao डॉट इन के ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ पहुंचते फिर हम लोग जानेंगे कि आप लोग कैसे personal loan apply कर सकते हो। तो इसके लिए आपको इस वेबसाइट पर कर देना है टैप। तो जैसे ही आप लोग वेबसाइट पे क्लिक कर दोगे, थोड़ा सा वेट करना है, जहाँ पे हमारी वेबसाइट ओपन हो जाएगी Loanpaao डॉट इन करके। वेबसाइट का ओपन होने के साथ ही करना क्या है, लेफ्ट साइड में मिलेगा थ्री बार्स का ऑप्शन, इस पर आपको आके करना है सिंपली क्लिक। जैसे ही आप लोग इस ऑप्शन पे आके क्लिक करोगे, आपके सामने काफ़ी सारे अलग अलग लोन के ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जिनमें से सिंपली आपको एक app loan का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर आके टैप करना है। जैसे आप लोग इस app loan के ऑप्शन पर टैप करोगे तो एप्लीकेशन लोन से रिलेटेड जितने भी आर्टिकल्स है आप लोगों के फ़ोन में, वो सारे के सारे आपको जो है जिस जितने भी वेबसाइट में है जहाँ पे आर्टिकल्स एप्लीकेशन लोन से रिलेटेड, वो सभी आपके फ़ोन में शो करने लगेगा। इसके बाद से राइट साइड में एक सर्च बार है, यहाँ पे आके आपको सिंपली टिक करना है और यहाँ पे जाके सिंपली आप लोगों ने एक वर्ड को सर्च करना है, जिस वर्ड का नाम है यहाँ पे सैलरी दोस्त। ठीक है, आपको ये वर्ड पूरा डालना है जिसमें एज it is डाला हुआ है, और इस वर्ड को डाल के सिंपली कर देना है सर्च।
तो जैसे ही आप लोग salary DOST डाल के सर्च कर दोगे, एक आर्टिकल शो करेगा कि salary DOST ऐप क्या है, इस लोन ऐप से लोन कितना मिलता है और लोन कैसे आप लोग apply कर सकते हो, और इसके बारे में आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी यहाँ पे इस पूरे आर्टिकल के अंदर। तो इस आर्टिकल पे सबसे पहले आप लोगों ने क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिलनी शुरू हो जाएगी कि salary DOST ऐप क्या है, इस लोन ऐप से लोन कितना मिलता है। वैसे तो यहाँ पे मैंने आपको apply करने का पूरा तरीका इस वीडियो में बताऊंगा, लेकिन इसके अलावा जो आपको लिखित रूप में जो सारी जानकारी है वो आपको सारी मिल जाएगी यहाँ पे salary DOST ऐप के बारे में इस आर्टिकल के अंदर। तो इसके अलावा जो आपके बाकी के जो क्वेश्चंस होते हैं और जो डाउट्स होते हैं वो सारे डाउट्स भी यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। तो पूरे जो आर्टिकल है आप लोगों को पूरा पढ़ लेना है केयरफुली। पूरा पढ़ने के बाद जो है यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। जब पूरे आर्टिकल को आप लोग ध्यान से पढ़ लो तो यहाँ पे आपको ये apply now का बटन देखने को मिलेगा, इस पर आपको सिंपली करना है टिक। जैसे ही आप लोग इस apply now के बटन पे क्लिक करोगे सीधा पहुंच जाओगे salary DOST ऐप के मेन होम पेज पे, यानी salary DOST ऐप के मेन पेज पे। जहां पहुंचते फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपको किस तरीके से जो है salary DOST ऐप से जो है लोन को प्रोसीड करना है और किस तरीके से apply करना है। तो इसके लिए आपको इस apply now के बटन पर सिंपली कर देना है क्लिक। तो जैसे ही आप लोग यहाँ पे apply now के बटन पे क्लिक कर लेते हो, आपके सामने salary DOST ऐप का मेन होम पेज कुछ इस तरीके से खुल के आ जाएगा, जो कि आपके मोबाइल स्क्रीन पे शो कर रहा है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे आने के साथ ही सबसे पहले आपको अपनी लैंग्वेज को चूज करना होगा। तो हम लोग इंग्लिश चूज करके यहाँ पे कंटिन्यू, कंटिन्यू विद इंग्लिश के ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा यूजर लाइसेंस एग्रीमेंट, जहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि प्राइवेसी पॉलिसी का एक पेज है, जहाँ पे आपको सिंपली एग्री एंड कंटिन्यू पे टैप कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि लॉग इन एंड रजिस्टर का सेक्शन है, जहाँ पे सिंपली जो रजिस्ट्रेशन वाला जो सेक्शन है इस पर आपको क्लिक करना है, यानी मोबाइल नंबर से आपको जो है यहाँ पे इस एप्लीकेशन के अंदर रजिस्ट्रेशन करना होगा। मोबाइल नंबर डालना है, सिंपली कंटिन्यू बटन पर टैप करना है, जो आपका मोबाइल नंबर पे ओटीपी जनरेट होगा वो ओटीपी फिल करना है। इसके बाद यहाँ पे आपके सामने apply लोन का एक पेज देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको यहाँ पे एक एक करके आपको सारी इन्फॉर्मेशन भरनी है। सबसे पहले पूछा जाएगा कि लोन लेने का कारण क्या है ये बताना है, फिर आपको अपनी इंप्लॉयमेंट का टाइप बताना है, कामकाज क्या है आपका, इसके बाद जॉब टाइप, डेजिग्नेशन, कितने साल हो गए काम करते करते, कितना एक्सपीरियंस है और कितनी salary मिलती है, ये कुछ चीज़ें आपको जो है फिल आउट करनी होगी और जो सच्चाई है वही भरना, ठीक है। इसके बाद सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपकी पर्सनल डिटेल्स की जानकारी आती है, जहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे पूरा नाम डालना होता है। जो भी आपका पूरा नाम है वो एज पर आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड यानी डॉक्यूमेंट्स बेसिस पे होना चाहिए, ये बात ध्यान रखना। फिर आपका फादर नेम और लास्ट नेम, ये डालने के बाद आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है आपके आधार कार्ड के हिसाब से। मैरिटल स्टेटस बताना है, सिंगल हो या फिर मैरिड हो वो भी। इसके अलावा जेंडर बताना है, मेल फीमेल जो भी। फिर एड्रेस वगैरह बता के सेव एंड प्रोसीड पे आपको जो है जो आपका परमानेंट एड्रेस वगैरह सब देने के बाद आपको सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है यहाँ पे जब जानकारी पूरी भर दोगे तो यहाँ पे आपके सामने मेन होम पेज खुल के आ जाएगा salary DOST ऐप पे कुछ इस तरीके से, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा लोन इजी एंड फास्ट। तो यहाँ पे जो है अभी हमारा जो personal loan का रिक्वेस्ट अभी पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ है, वो भी प्रोग्रेस में है। तो कंटिन्यू के बटन पे आपको सिंपली टैप करना है। जैसे ही टैप करोगे अब यहाँ पे आपको जो है देखने को मिल जाएगा कि अप टू वन लाख रुपीज़ तक का लोन लोगे। और ये कुछ एक तरीके का एग्जाम्पल है कि यहाँ पे आपको मिनिमम चार महीने का ई एम आई चूज़ कर सकते हो, यहाँ पे मैक्सिमम बारह महीने तक का ई एम आई आपको अवेलेबल मिल जाता है। तो बस सिंपल है, यहाँ पे आपका पर्सनल, पर्सनल डिटेल हो गया, प्रोफेशनल डिटेल हो गया। अब करना क्या है, यहाँ पे आपको सिंपली प्रोसीड करना है, आपको अपना लोन अमाउंट चूज करना है, आपको कितना लोन चाहिए, आपको अपनी केवाईसी डॉक्यूमेंट यानी आधार कार्ड और पैन कार्ड को अपलोड करना है और बैंक की डिटेल्स को बिंड कर देना है और apply now के बटन पर सिंपली क्लिक कर देना है और आपका लोन जो है salary DOST ऐप के थ्रू जो है इजीली apply हो जाएगा। अब यहाँ पे एलिजिबिलिटी चेकआउट के लिए थोड़ा सा टाइम लग सकता है और आपको जो स्टेटस जाना होगा लोन के बारे में, यहाँ पे आप जो है इस एप्लीकेशन में आके पूरा ट्रैक कर सकते हो ईजिली मेथड से, ज़्यादा कोई मुश्किल काम नहीं है। तो उम्मीद है इस वीडियो में समझ आएगी, जिसे पसंद आई होगी। अगर आपको कोई भी सवाल है नीचे कमेंट्स में पूछे, डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम के लिंक है वहाँ भी जाना।